दोस्तों welcome back to my YouTube channel. दोस्तों प्रयोगशाला परिचालक एग्जाम जल्द से जल्द होने वाला है, आप सभी अपने तैयारी में लगे रहिए। मैं साइंस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आया हूँ। आज मैं मानव जनित रोग से रिलेटेड क्वेश्चन लेके आया हूँ। अगर आप इसे सॉल्व कर लेते हैं तो एग्जाम हॉल में इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको देखने को जरूर मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, ल्यूकोमिनिया किस रोग को कहा जाता है? आपको ये बताना है कि जो ल्यूकोमिनिया है वो किस रोग से संबंधित है। क्या ये बोन कैंसर से संबंधित है, क्या ये ब्रेन कैंसर से संबंधित है, ब्लड कैंसर से संबंधित या फिर पैनक्रियाटिक कैंसर से संबंधित है? जल्दी बताइए। तो दोस्तों इसका जो सही जवाब है ये ब्लड कैंसर। जो ल्यूकोमिनिया है वो ब्लड कैंसर से संबंधित होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। मनुष्य में इटाई इटाई रोग किसके जहर के कारण होता है? इनमें भारी धातु दिया गया है, आपको बताना कि कौन सी भारी धातु है जिसके कारण इटाई इटाई रोग होता है। तो दोस्तों इसका जो सही जवाब है वो होता है कैडमियम के कारण। कैडमियम एक बहुत ही भारी और विषैली धातु है। इसका यूज़ निकल बैटरी बनाने के लिए किया जाता है, जिसमें कैडमियम का भी कुछ पार्ट होता है। जापान में एक त्रासदी हुआ था जिसमें बैटरी से ये धातु, विषैली धातु निकल रही थी और वहाँ के लोगों को एक बीमारी हो रही थी जिसे इटाई इटाई रोग कहते हैं, जिसमें उनकी जो कमर की हड्डी है वो धनुष की तरह से मुड़ जाती थी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। मियादी या मोतीझार के नाम से किस रोग को कहा जाता है, आपको ये बताना है। हैजा, तपेदिक, टाइफाइड या फिर मलेरिया। तो दोस्तों मियादी या मोतीझरा के नाम से टाइफाइड को कहा जाता है, याद रखिएगा, कई बार पूछ चुका है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों माइक्रोस्पोरम या ट्राइकोफाइटोनम वंश के कवक किस रोग के लिए उत्तरदायी है, आपको ये बताना है। दाद, दमा, अस्थमा या उपयुक्त तीनों। तो दोस्तों जो इसका सही जवाब है वो है दाद। खुजली वगैरह होता है ना, यही इसी कारण माइक्रोस्पोरम के कारण ही होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पायरिया रोग का जनक प्रोटोजोआ कौन सा है, आपको ये बताना है। पायरिया एक प्रकार की बीमारी हो जाती है जो हमारे मसूड़े और दांत के बीच में रहता है, बहुत दर्द रहता है। ठीक है, तो आपको ये बताना है कि जो पायरिया रोग है वो कौन से प्रोटोजोआ के कारण होता है। ट्रिपेसोन, Trypanosoma brucei, Entamoeba gingivalis, Entamoeba histolytica, इनमें से कोई नहीं। जल्दी बताइए। तो जो दोस्तों जो पायरिया जो होता है प्रोटोजोआ के कारण होता है, और वो प्रोटोजोआ कौन सा है, तो ये है एंट अमीबा जिंजिवेलिस। ठीक है, याद रखिएगा एंट अमीबा जिंजिवेलिस के कारण होता है और ये प्रोटोजोआ के कारण पायरिया रोग होता है, याद रखिएगा। ना ये वायरस के कारण होता है, ना ये जीवाणु के कारण होता है, ये प्रोटोजोआ के कारण होता है। क्वेश्चन दोस्तों तपेदिक रोग का रोगजनक जीवाणु कौन सा है, आपको ये बताना है, जल्दी बताइए।
तो दोस्तों जो तपेदिक रोग का जो जीवाणु है वो है माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, ठीक है, इसे ही टीबी कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। कालाजार रोग किसको प्रभावित करता है? ये तो वही क्वेश्चन हो गया अस्थि मज्जा को, ठीक है। किस रोग, किस रोग में रोगी के ऊपर के ओंठ बीच से कट जाते हैं, आपको ये बताना है। वो कौन सा सिंड्रोम होता है जिसके कारण जो रोगी होता है उसके ऊपर के ओंठ कट जाते हैं, और ये तब होता है जब वो जन्म लेता है, जन्म से ही उसके ओंठ बीच से फटे रहते हैं, ठीक है। Turner syndrome, Down syndrome, blue baby syndrome और पटाउ सिंड्रोम। तो इसका जो सही जवाब है दोस्तों वो है पटाउ सिंड्रोम। पटाउ सिंड्रोम में जो नवजात शिशु जन्म लेता है उसके बीच से ओंठ फटे होते हैं, लेकिन अभी टेक्नोलॉजी इतनी आ गई है कि आसानी से उसे ठीक किया जा सकता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों, आयोडीन के अभाव से कौन सा रोग होता है, आपको ये बताना है। गलगंड जिसे घेंगा कहते हैं, स्कर्वी, बेरी बेरी या फिर रिकेट्स, जल्दी बताइए। तो दोस्तों इसका जो सही जवाब है वो है घेंगा। आयोडीन की कमी से गले में एक गोला बन जाता है, उसे घेंगा कहते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इटाई इटाई रोग के कारण किसके कारण होता है, फिर से पूछ रहा है। इस बार नाम दिया हुआ है मरकरी, कैडमियम, आर्सेनिक या फिर नाइट्रेट। तो वो भारी धातु कौन सी है जिससे इटाई इटाई रोग होता है, वो है कैडमियम, जो भारी के साथ साथ जहरीली भी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से स्कर्वी रोग के उपचार में उपयोगी है, क्या चीज़ स्कर्वी रोग में दिया जाता है? आम, पपीता, आंवला या फिर बेर, जल्दी बताइए। दोस्तों जो स्कर्वी रोग होता है वो विटामिन सी की कमी से होता है, ठीक है। और इस सारे ऑप्शन में जो आंवला होता है उसमें सबसे ज़्यादा विटामिन सी पाया जाता है, इसलिए आंवला इसका सही जवाब होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। गले से संबंधित रोग जो आयोडीन की कमी से होता है, फिर से वही क्वेश्चन आ गया, आपको बताना है कौन सा है। इस बार गलगंड भी दिया हुआ है, गाइटर भी दिया हुआ है, घेंगा भी दिया हुआ है, उपयुक्त सभी। तो दोस्तों इसका जो जवाब है वो है उपयुक्त सभी, क्योंकि ये सारे है एक ही हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा चिकन पॉक्स विषाणु है, आपको ये बताना है, ठीक है। एंटामीबा हिस्टोलिका, विब्रियो कॉलेरा, बेलेसिस टाइफोसिस या फिर वेरिसेला विषाणु। तो जो चिकन पॉक्स वायरस है जो फैलता है हवा से, वो है वेरिसेला विषाणु। जिससे चिकन पॉक्स हो जाता है उसे कहा जाता है कि आप एक कमरे में रहिए और ज़्यादा घूमिएगा नहीं, न तो आप दूसरे को भी इन्फेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो ये वायरस के कारण होता है, कौन सा वायरस होता है? वेरिसेला। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। डेंगू किसके कारण होता है, आपको ये बताना है, जीवाणु, विषाणु, कवक या फिर प्रदूषण के कारण।
जो डेंगू बीमारी होती है वो वायरस के कारण होता है, ठीक है, याद रखिएगा, पूछा गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इन्फ्लुएंजा रोग निम्नलिखित में से किसके कारण होता है? जीवाणु, विषाणु, कवक या फिर प्रोटोजोआ? तो दोस्तों जो इन्फ्लुएंजा भी वायरस के कारण होता है, ठीक है, इन्फ्लुएंजा भी वायरस के कारण होता है, ठीक है दोस्तों, विषाणु के कारण होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। मानव में पेचिस को उत्पन्न करने वाले जीवाणु का नाम बताइए। आपको ये बताना है कि जो पेचिस उत्पन्न होता है मानव में, वो जो बीमारी होती है वो कौन से जीवाणु के कारण होता है। तो सबसे पहले ये जान लीजिए जो पेचिस होता है वो जीवाणु के कारण होता है और उसका नाम होता है, आपको ये बताना है शिगेला, विब्रियो कॉलेरी, स्ट्रेप्टोकोकस पायोजेनिस जीवाणु या फिर माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस। जल्दी बताइए। तो दोस्तों जो इसका सही जवाब है वो है शिगेला, ठीक है, शिगेला जीवाणु के कारण ही पेचिस उत्पन्न होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बीसीजी वैक्सीन किस बीमारी के रोकथाम के लिए दिया जाता है? आपको ये बताना है, टीबी के लिए, हेपेटाइटिस के लिए, हैजा के लिए या फिर टिटनेस के लिए। जल्दी बताइए। इसका जो सही जवाब है वो है टीबी। बीसीजी का जो टीका दिया जाता है वो टीबी के लिए ही दिया जाता है, ट्यूबरकुलोसिस के लिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। कालाजार रोग किससे प्रभावित करता है? मतलब हमारे शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? यकृत को, आंत को, प्लीहा को या फिर अस्थि मज्जा को? जल्दी बताइए। दोस्तों जो कालाजार है वो अस्थि मज्जा को प्रभावित करता है, हमारे बोन मैरो को प्रभावित करता है, जिसके कारण बहुत ज़ोरदार दर्द होता है हमारे हड्डियों में और तेज बुखार के साथ आस असहनीय पीड़ा होता है, ठीक है। कालाजार में ये बहुत ही खतरनाक बीमारी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो एग्जाम के मद्देनजर रखते हुए मैंने लेके आया हूँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर लेना। मैं और इससे भी अच्छे वीडियो को लाने की कोशिश करूँगा जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही अच्छा स्कोर देने में मदद करे, ठीक है। चलिए तब तक के लिए thank you, good bye.